नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर आप अपने बच्चों को AC में सुलाती हैं तो आपको किन किन बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि अगर मान लीजिए आपका बच्चा NEWBORN बेबी है या फिर छः महीने से छोटा है या छः महीने से बड़ा है तो आपको किन किन बातों का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है AC में सुलाते समय। चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का video स्टार्ट कर लेते हैं और जान लेते हैं हमें AC में सुलाते टाइम बच्चों को किन किन बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर आप अपने बच्चों को AC रूम में सुलाते हैं और आपका बच्चा जैसे NEWBORN है या छः महीने से छोटा है या छः महीने से बड़ा है, तो सबसे पहला पॉइंट आता है कि आप अपने बच्चों को अच्छी तरीके से फुल स्लीव्स के कपड़े पहनाइए, जिससे कि बेबीज़ को AC में ठंड बिल्कुल ना लगे। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्चा खुद से ही कपड़ों को हटा देता है, जिसकी वजह से बच्चों को ठंड इजीली लग सकती है। तो आप बच्चों को जो है फुल स्लीव्स के कपड़े ज़रूर AC में जब भी सुलाते हैं तो उनको पहना करके सुलाइएगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आप बच्चों को AC में सुलाते टाइम एक छोटा सा उनका कोई ब्लैंकेट हो या कोई भी उन आपका कंबल है वो बच्चे के ऊपर ज़रूर डालिएगा, उसको कवर करके ज़रूर सुलाइएगा। ऐसा नहीं है कि AC चल रहा है, गर्मी बहुत है, बच्चे को भी गर्मी लग रही है तो आप उसके ऊपर कुछ भी ना ओढ़ाएं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आप स्पेशली बच्चों को जो है कोई एक पतला सा ब्लैंकेट हो या जो भी आपको लगता है आप बच्चों को कवर करके ज़रूर सुलाइएगा, ठीक है ना। तो ये गलती तो बिल्कुल नहीं करनी है कि बच्चों को बिल्कुल विदाउट स्लीपलेस कपड़े पहनाने हैं और बच्चों को आप कोई भी ब्लैंकेट ब्लैंकेट जो है ना ओढ़ाएँ। तो बच्चों को आपको स्लीप फुल स्लीव्स के कपड़े भी पहनाने हैं, प्लस बच्चे के ऊपर आपको ब्लैंकेट भी डालना है, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि आपको बच्चे को जो है डायरेक्ट AC की हवा में नहीं सुलाना है। मीन्स अगर आपके बेड के सामने डायरेक्ट AC लगा हुआ है, AC के एकदम फ्रंट में नहीं सुलाना है। आपको बच्चे को ऐसी साइड में सुलाना है जहां AC की डायरेक्ट हवा ना आ रही हो। मीन्स आप खुद जो है डायरेक्ट हवा में सामने सो जाइए, लेकिन बच्चे को अपने अपोजिट साइड में रखिए, जिससे कि बच्चे को सीधी सीधी डायरेक्ट हवा ना लगे, क्योंकि ये बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर सकती है। इसीलिए आप कभी भी कोई भी डायरेक्ट हवा हो, पंखे की हो, कूलर की हो, AC की हो, बच्चों को बिल्कुल भी उसकी हवा डायरेक्ट नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ये बच्चों के लिए काफ़ी हार्मफुल होती है, बच्चों को नुकसान भी पहुंचाती है, ठीक है ना। तो आपको इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जिस रूम में आप सो रहे हैं, आपका बेबी सो रहा है AC वाले रूम में, उस रूम में आपको किसी भी एक बर्तन में क्या करना है, पानी भर करके रखना है, खुला करके रखना है, उसको किसी चीज़ से ढक कर नहीं रखना है, ओपनली उस पानी को रखना है, जिससे कि जो AC नमी खींचता है वो उस पानी से खींच सके। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके शरीर का जो मॉइस्चर है या आपके बेबी का शरीर का जो मॉइस्चर है वो AC डायरेक्टली खींच लेगा, जिसकी वजह से आपके शरीर में दर्द हो सकता है, आपके बेबी को भी AC में सोने से प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो अगर आप अपने घर में ऐसे रूम में सोते हैं जहाँ AC लगा हुआ है, तो AC वाले रूम में आपको क्या करना है, किसी भी एक बर्तन में पानी भर करके रखना है, जिससे कि आपके शरीर की जो नमी है वो बनी रहे और आपको कोई नुकसान भी ना हो। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने हैं अपने बच्चों को AC में सुलाते समय, जिससे कि उन्हें AC में सोने से कोई भी प्रॉब्लम ना हो, किसी प्रकार की कोई सर्दी जुकाम वगैरह की समस्या क्रिएट ना हो। आशा करती हूँ कि ये video आपके लिए useful रहा होगा। अगर useful है तो प्लीज़ video को LIKE ज़रूर कीजिएगा और SHARE ज़रूर कीजिएगा सभी मम्मी लोग के साथ में, जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके। और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.